अलो स्टुडेंट्स मैंने मिस्रमाकान पटेल और आप देख रहे हैं साइंस जोन अकेडमी छिनबाड़ा तो बच्चों आज हम बात करेंगे आप से एक नहीं गाय के बारे में जिस गाय का नाम है बच्चों कृष्णा वेली गाय और यह हमारा रेक्चर नमर 27 यदि आपने श्ितपर्ति स्थान मानी जाती है यह और कहां-कहां देखने को मिलती बच्चों यह आपको देखने को मिलेगी महरास्ट में ठीक है और करनाटक राज्यों में और जिदी जिलो की बात करें तो सता रह सांगली शोला पूर बेल गाह रायचूर और बीजा पूर जिलो में आपको ये देखने को मिल जाएंगी यदि बच्चों इसको हम लोग रूलर कंडिशन में बात की जाए ग्रामिन इलाकों में दी बात की जाए तो कितना दूद देती बच्चों ये लगबग लगबग 900 लीटर के आसपास में दूद देती है बच्चों इसको वेबसाइक फर्म में देखे तो लगबग लगबग कितना लीटर 1200 लीटर के आसपास में दूद देती है अब बात करेंगे बच्चों की पहली बार जो बच्चडे जन्म देने योग जो गाय होती वो उसकी उम्र कितनी होना चीए लगबग लगब फर्स्ट ब्रीदिंग जो एज होती बच्चों साड़े 3 से साड़े 4 बरस के आसपास मानी जाती है जो सबी गावे में लगबग कॉमन माना जाता है प्रजिनन की अबधी में जो एक अंतराल माना जाता है कि एक बच्चड़े से दूसरे बच्चड़े की बीच की जो अंतर होता है वो अंतर 483 दिन के आसपास का होता है यदि इंटर रिक्रोडक्शन पीड़ेड ही आपसे पूछा जाए कि इंटरवल ठीक है लगबग लगबग 13-15 महिने के आसपास का gap इसमें माना जाता है, तो age of maturity आपसे पूछ लिया जाए, बच्चों की भाई, ठीक है, कितने वर्स में वो क्या होती, बच्छरे देने योग हो जाती है, तो लगबग 3-5 वर्स जो हमने देखा है, बच्चों वो यदि मन्थ में द देखा जाए, तो 515-600 दिन माना जाता है, याद रखेंगे काफी important हो जाता है, कृष्णा वेली की पत्ति स्थान आपको पता है, करनाटक, ठीक है, बेलगाओ, जो करनाटक, ठीक है, जिला है, वो बेलगाओ हो गया, रायचूर हो गया, बीजापूर ये जिले हो गया, ठी पीछे से थोड़ा भाग सा कैसा दिखा रहा है, आपको डार्क वाला भाग दिखाई, दे रहा है, दूद का जो परसेंटेज, बसा का परसेंटेज है, वो 4.94% के आसपास आपको इसमें fat या बसा दिखाई, देगा जो काफी अच्छा माना जाता है, इसके बाद बच्चो दूद यह क्या करती, बच्चों परड़े देती आपको, बच्चों इदी बात करें, किसका क्रोस माना जाता है, तो बच्चों गिर और कांक्रेज नसल जो है, ठीक है, इनका क्रोस माना जाता है, किसके साथ है, बच्चों अंगोल नसले के साथ में, इसका क्रोस माना जाता तो क्या है बच्चों हम बात कर रहें क्रिश्चना वेली काउ के बारे में जिसका दरनेम होता बच्चों क्रिश्चना वेली याद रखेंगे आप लोग breed purpose भाई milk और draft purpose दोनों हैं ठीक है दुधारू है मतलब दूद भी देती और भारवाहग भी दोनों हैं हाड़ी होती स्ट्रॉंग होती और सांथी क्या होती बच्चों friendly होती है ब्रीट साइज काफी लार्ज है यदि बजन देखें किसका नर का देखें नर पसू का बजन देखें तो 550 केजी के आसपास में जो काफी healthy हो जाता है काउ का देखेंगे बच्चों तो लगबग 325 केज ना तो जादा ना तो कम रेरिटी कैसी बच्चों इसकी common है और उत्पत्ति स्थान क्या बच्चों करनाटक जो कहां आता है बच्चों हमारे इंडिया में आता है तो यह भारती गाए इसे माना जाएगा बच्चों याद रखेंगे आप लोग इसके बाद में बच्चों आ 153 सेंटीमिटर हो जाएगा यह वाली हाइट 145 सेंटीमिटर हो जाएगी मेल की ठीक है और बॉडी लेंध में 153 सेंटीमिटर यह हो गया और 132 सेंटीमिटर किसकी होगी बच्चों फीमेल की हो गई चेस्ट गर्थ मतलब यहां से गले से जो नमबाई नापी जाती यह वाल तो 23 kg बर्थ बेट इनका लगभग होता है और फीमिल का जो होता 22 kg के आसपास में जब भी गाय ठीक है एक बचले को जन देती तो उसका बजन 20 से 23 kg या 24 kg के आसपास में होता है 20 से 23 kg सफिशेंट आपका अंसर हो जाएगा बच्चों आप से और बात करें कि उत्पत्ती स्थान से आपको एक दूसरे तरीके से नदी से कोश्चन दिया जाए तो इसकी उत्पत्ती बच्चों कृस्णा ठीक हाट प्रभा और मल प्रभा नदीयों के छेत्रों से मानी जाती है जो करनाटक में आपको देखने को मिल प्रभाती है जाती है झालेव जुछ का डिकी से कस्क्राइए ज किवड़ आपको याझ जियो